नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, सुबह के साढ़े आठ बज रहे हैं और आप देख रहे हैं Live Cities का विशेष कार्यक्रम सुबह की चाय। देखिए, आज के इस वीडियो में कई मुद्दों को लेकर हम बातचीत करेंगे। देखिए, हम शुरू करेंगे जगदानंद सिंह से। आपको मालूम है कि बीते दिन एक खबर आई थी और कहा जा रहा था कि जगदानंद सिंह ने राजद से इस्तीफा दे दिया है। तो ऐसे में अब बड़ा सवाल उठता है कि आखिर इस खबर में कितनी सच्चाई है। देखिए, इस वीडियो में हम तेजस्वी यादव का भी जिक्र करेंगे और आपको बताएंगे कि तेजस्वी यादव अब एक और यात्रा पर निकलने जा रहे हैं। यात्रा कब से होगी इसका भी जिक्र हम इसी वीडियो में करेंगे। इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि PrashantKishore की Jan Suraaj को बड़ा झटका लग गया है। झटका किसने दिया है, क्या कुछ खबर है, उस पर भी तफसील के साथ बातचीत होगी। इस वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि शिक्षा विभाग ने भी शिक्षकों को गुड न्यूज दे दी है, अच्छी खबर दे दी है, खुशखबरी दे दी है। अब वो खुशखबरी कौन सी है ये भी हम आपको तफसील के साथ इस रिपोर्ट में बताएंगे और अंत में जिक्र होगा बीपीएससी का भी। तो आइए फिर चर्चा की शुरुआत करते हैं। इन तमाम मुद्दों पर सीधी बातचीत करने के लिए हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट रवि उपाध्याय जी हैं। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
जी आपको
जी रवि जी, सबसे पहले तो हम आपसे जानना चाहेंगे, आपने देखा था कि बीते दिन ब्रेकिंग खबर चलाई जा रही थी और कहा जा रहा था कि जगदानंद सिंह ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। इस खबर के पीछे की क्या सच्चाई है?
देखिए, जगदानंद सिंह की बात जो कही जा रही है कि जो राजद के प्रदेश अध्यक्ष हैं और इस बार कैप्टन बिहार के वही हैं, आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते वही कैप्टन हैं। और देखिए, जितनी बात पॉलिटिकल कॉरिडोर में चल रही है कि जगदानंद सिंह ने इस्तीफा दे दिया है, इस्तीफा किसको दिया है तो पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष को दिया है, लालू प्रसाद यादव को।
बिल्कुल।
2021 को याद करिए, 2021 में भी राजद माने जगदानंद सिंह इसी तरीके से नाराजगी थी, पार्टी कार्यालय नहीं जा रहे थे।
हम्म।
अभी देखिए पिछले दिनों तेजस्वी यादव भी पार्टी कार्यालय आए आरजेडी के, लेकिन वह नहीं आए।
हम्म।
धरना प्रदर्शन हुआ, बड़ा धरना प्रदर्शन हुआ, पार्टी कार्यालय के समक्ष ही वह नहीं आए। तो इस तरीके से नाराजगी 2021 में भी हम जो बता रहे हैं, 2021 में भी इसी तरीके से लंबी अवधि तक नहीं आए।
हम्म।
अंतोगत्वा राजद अध्यक्ष और तेजस्वी प्रसाद यादव को मनाना पड़ा, तब फिर वो पार्टी कार्यालय आए।
बिल्कुल।
इस बार इस तरीके की बात नहीं है, यह कहा जा रहा है कि अस्वस्थ हैं, लेकिन अस्वस्थता तो अलग विषय है।
हम्म।
लेकिन एक बात समझ लीजिए कि जो चार विधानसभा क्षेत्र में उपचुनाव हुए और जो आरजेडी खाते की सीट थी, जो आरजेडी का लंबे समय से दुर्ग रहा, वह भी एनडीए ने उसे छीन लिया। तो यह कहीं ना कहीं जगदानंद सिंह इससे मर्माहत हैं और किन कारणों से मर्माहत हैं यह तो जगदानंद सिंह ही बता सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे में यह कहा
यानी कि आप कह रहे हैं कि जगदानंद सिंह नाराज हैं लालू यादव से और नाराज हैं तेजस्वी यादव से?
नहीं, देखिए नाराज की बात नहीं है, वह आहत हैं।
हम्म।
अब किन कारणों से आहत हैं, चुनाव परिणाम जित जो, हाँ निश्चित रूप से जो एक्सपेक्टेशन था उनका, तो वो उस एक्सपेक्टेशन पर, उस उम्मीद पर खरा नहीं उतरा गया पार्टी।
दुखी हैं जी। हम्म। हम्म, रामगढ़ के परिणाम सबके सामने हैं।
नहीं, रामगढ़, बेलागंज, तमाम तमाम सीट रामगढ़, हाँ पुत्र, देखिए पुत्र से बात नहीं है, बात जब आप टीम के कैप्टन हैं तो सबको लेके चलना पड़ता है।
जी जी जी। रामगढ़ में तो पुत्र ही चुनाव लड़ रहे थे अजीत सिंह। बिल्कुल।
तो ऐसे में साबसी जब आपको मिलेगी तो निश्चित रूप से आपकी आप ही की ओर उठती हैं।
हम्म। उंगलियां भी आप पर ही उठाई जाएंगी। जी।
ये यही बात हम कहना चाह रहे हैं।
हम्म।
और इसी को लेकर के जो बातें चल रही हैं कि उन्होंने अपना इस्तीफा राजद अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव को दे दिया है, भेज दिया है।
हम्म।
लेकिन हालांकि अभी तक पार्टी के इंटरनल सोर्सेज से जितनी भी आपने भी बात की, हमने भी बात की, लेकिन कहीं से इसकी पुष्टि नहीं हो रही है कि उनका एक्सेप्टेंस हो गया है, उनका इस्तीफा मंजूर कर लिया गया है।
बिल्कुल जी। हम्म।
हालांकि लेकिन पॉलिटिकल कॉरिडोर में यह बड़ी चर्चा एकदम हवा में तैर रही।
हम्म, ये बड़ी चर्चा हवा में तैर रही है, तो अब देखना होगा कि आगे आगे क्या कुछ होता है। तो देखिए, अब हम जिक्र करेंगे तेजस्वी यादव का। तेजस्वी यादव एक और यात्रा पर निकल रहे हैं।
देखिए, एक और यात्रा नहीं, जो बीते दिन जो विधानसभा के उपचुनाव हो रहे थे उस समय वह, और झारखंड में भी आम चुनाव था, तो वह तेजस्वी यादव उस समय झारखंड में पूरा फोकस किए हुए थे और इन चार सीटों पर जो चुनाव हो रहे थे वहां पर वह घूमते हुए नजर आए।
जी। हम्म।
इस कारण से, और चुनाव आचार संहिता भी था, तो ऐसे में वह गया, उनका प्रोग्राम लगने वाला था तो वो नहीं गए।
हम्म। बिल्कुल।
और यही कार्यकर्ता संवाद यात्रा उनकी जो है बीच में ही रोकना पड़ा था।
रोकना पड़ा था हम्म।
तो वही जो है सो कल से, माने कि तीन तारीख से, तीन दिसंबर से वह फिर से यात्रा पर तेजस्वी यादव निकलने वाले हैं।
हम्म।
और देखिए, इस बार उनकी यात्रा जो है सो दो हज़ार पच्चीस के विधानसभा चुनाव के नजरिए से होगी, बिल्कुल होगी, क्योंकि इस बार वह पिछले जो विधानसभा के चुनाव हुए Bihar में, उसमें देखिए सरकार बनाते बनाते तेजस्वी रह गए थे, तो वह इस बार चूक करना, चूकने वाले नहीं है।
मद्देनजर होगी। जी जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी।
इस बार पूरी तरह से फील्डिंग, बैटिंग, बॉलिंग इतना बेहतर उनके ओर से किया जाएगा और वो क्रिकेटर है भी।
हम्म। हम्म। लेकिन रवि जी, आपने भी देखा है कि उपचुनाव में क्या कुछ हुआ है, आपने देखा है कि कैसे फाइनल के पहले ही सेमीफाइनल में राजद के हाथ, या फिर आप ये कहिए कि महागठबंधन के हाथ कुछ नहीं आया, बल्कि जो उनके पास था वो भी उनसे छीन लिया गया।
देखिए, आपकी बात में सच्चाई है, लेकिन देखिए, जो आदमी, जो विद्यार्थी जो भी परीक्षा में बैठता है वही फेल और पास करता है।
करारी हार मिली है। हम्म। जी।
अगर आप परीक्षा में, एग्जाम में बैठिएगा ही नहीं तो फिर फिर फेल और पास का सवाल ही नहीं बैठता है, फिर आप घर में बैठे रहिए।
हम्म। हम्म।
तो ये तेजस्वी जुझारू हैं और किस पिता के पुत्र हैं यह बात समझिए।
जी। हम्म।
वह लालू प्रसाद यादव के पुत्र हैं, तो वह तुरंत में हार नहीं मान ले। तमाम विपरीत परिस्थितियों के बाद क्या लालू प्रसाद यादव हार माने थे क्या?
हम्म।
तो वो इसी तरीके से तेजस्वी हार नहीं मानेंगे।
बिल्कुल जी।
और चार सीट के उपचुनाव में देखिए, यह हम देखिए नॉट सेमीफाइनल और फाइनल नहीं है समरीन, इस बात को समझ लीजिए।
सेमीफाइनल में फेल रहा महागठबंधन। जी।
ये उपचुनाव में अमूमन देखा जाता है कि रूलिंग पार्टी सत्तारूढ़ दल ही उपचुनाव जीतती है।
हम्म। अपर हैंड रहता है।
हाँ, वो जीतती है, एक आध दो मिसाल को आप छोड़ दीजिए तो वह हम अमूमन ऐसा ही होता है।
जी। हम्म। हम्म।
इसलिए यह कोई बहुत बड़ा सेटबैक तेजस्वी यादव के लिए हम जहां तक समझ रहे हैं कोई ऐसी नहीं। हाँ ठीक है, चुनाव हार गए, यह लेसन है, कहां से किस जगह से हारे यह देखने वाली बात है।
हम्म।
लेकिन उनका उनका जो कार्यकर्ता संवाद यात्रा है मुंगेर, बेगूसराय, लखीसराय और गया में आपको जाएगा, तो यह निश्चित रूप से देखने वाली बात है क्या होता है तेजस्वी की यात्रा।
हम्म। जी। देखने वाली बात है कि क्या कुछ होता है, लेकिन आपको ये भी मालूम है कि सिर्फ और सिर्फ तेजस्वी यादव ही नहीं बल्कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी यात्रा पर निकल रहे हैं।
देखिए नीतीश कुमार निश्चित रूप से
यात्रा का जवाब यात्रा से ही दिया जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए पंद्रह दिसंबर से उनकी जो जो जानकारी छन करके आ रही है, नीतीश कुमार जो जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं और मुख्यमंत्री Bihar हैं, उनकी पंद्रह दिसंबर से यात्रा संभावित है।
हम्म। बिल्कुल जी।
वो महिला संवाद यात्रा करेंगे, वो आधी आबादी को साधने की बात करेंगे।
हम्म। हम्म।
वह जो अब तक महिला, आपको जितनी भी महिलाओं के लिए काम किया है, और पूर्ण शराबबंदी तो सबसे बड़ा ताजा उदाहरण है कि जो है सो पूर्ण शराबबंदी महिलाओं के कहने पर भी उन्होंने किया।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी।
इसके अलावा नीतीश कुमार ने क्या-क्या काम किया है महिलाओं के लिए, यह भी पूरी देश और दुनिया ने देखा है।
हम्म। हम्म।
साइकिल पोशाक और आपको जो है सो हाँ, तो ये वो बात करेंगे, करने के लिए जाएंगे और उनसे फीडबैक लेंगे कि अब जो Bihar और केंद्र सरकार की योजनाएं जो महिलाओं के लिए लागू की गई हैं वह उन तक पहुंच रही है।
साइलेंट वोटर्स हैं महिलाएं नीतीश कुमार की। जी। हम्म। हम्म जी। पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही है।
बिल्कुल।
चलिए अब हम अगली खबर का रुख कर लेते हैं और अगली खबर है PrashantKishore से जुड़ी हुई बड़ी जानकारी आ रही है। रवि जी, PrashantKishore की पार्टी में बड़ी टूट हुई है, क्या कुछ खबर निकल के आ रही है?
देखिए बड़ी टूट और छोटी टूट की बात नहीं है, टूट तो टूट है।
हम्म।
कोई भी कार्यकर्ता को आप जोड़ते हैं, अगर यदि उसमें से एक भी कार्यकर्ता इधर से उधर जाता है तो वह पार्टी के लिए सेटबैक माना जाता है, जहां तक हम समझते हैं।
सेटबैक होता है बिल्कुल। हम्म।
तो ये PrashantKishore की पार्टी Jan Suraaj जो है, जो निश्चित रूप से इस बार के विधानसभा के उपचुनाव में चार सीटों पर पूरी मजबूती के साथ लड़ी और उन्हीं के लड़ने के कारण जो है सो कितना समीकरण बदला उपचुनाव में, यह समझा जा सकता है।
हम्म। जी जी। हम्म। फिर उन पर क्या कुछ आरोप लगाए गए वो भी सबके सामने हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
तो ये निश्चित रूप से मुजफ्फरपुर में अल्पसंख्यक समाज के नेता हैं जावेद अख्तर, उनके नेतृत्व में कह लीजिए या फिर उनके साथ दो सौ मुस्लिम जो भी कार्यकर्ता Jan Suraaj से जुड़े थे, उन लोगों ने एक एक करके सब तमाम मुजफ्फरपुर में बीते दिन बैठक करके इन लोगों ने घोषणा कर दी, अपने आप को अलग कर लिया और कई सारी बातें।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
ये होता है अमूमन, जब आप जुड़िएगा तो अच्छी अच्छी गोल गोल रसगुल्ला वाली बात करिएगा और जब आप छोड़िएगा तो आप जो है सो निगेटिव बात होंगे।
हम्म हम्म। हम्म। कटाक्ष कसिएगा। तो हम आपसे ये भी जानना चाह रहे हैं, क्या लग रहा है रवि जी, मुसलमानों का मन मिजाज भी प्रशांत से मिल नहीं रहा है क्या?
तो ये तो है नहीं। देखिए ऐस, ऐसी बात नहीं है।
जी।
देखिए एक आदमी के छोड़ने से आप जो है सो सबको तौल नहीं सकते कि एक अगर यदि जावेद अख्तर छोड़ दिए, उनके साथ अन्य जो उनसे जुड़े हुए लोग छोड़ दिए, तो उनका देखिए PrashantKishore निश्चित रूप से विजनरी हैं और विजन उनके पास में है।
हम्म। हम्म। विजनरी हैं, जी जी।
इस बात को हमको आपको कहने की भी आवश्यकता नहीं है, विजन उनका पूरा देश मानता है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो ये निश्चित रूप से अल्पसंख्यक भी उनकी ओर हैं, मजबूती के साथ हैं और यही कारण है कि उपचुनाव में आपको कहीं जो चार सीट पर हुए वो किस तरीके से अल्पसंख्यकों का साथ उनको मिला, यह भी समझा जा सकता है।
हम्म। हम्म। जग जाहिर है, जग जाहिर है।
बिल्कुल।
चलिए अब हम अगली खबर का रुख करते हैं और अगली खबर जिसकी हम चर्चा करेंगे वो है शिक्षा विभाग से जुड़ी हुई। क्या कुछ जानकारी है?
देखिए, Bihar लोक सेवा आयोग जो बीपीएससी है, अच्छा।
बीपीएससी पर हम जाएंगे, लेकिन उससे पहले अटेंडेंस, ऑनलाइन अटेंडेंस को लेकर भी बहुत कुछ कहा गया है और गर्मी की छुट्टियों को लेकर भी रवि जी बड़ा ऐलान हो चुका है।
देखिए, S.Siddharth हैं, एसीएस हैं शिक्षा विभाग के, उन्होंने कहा है कि गर्मियों की छुट्टी के लिए जो वेकेशन होता है, तो उसके लिए वह एक तारीख दिसंबर में कर देंगे, सो that कि शिक्षक अपने मन, अपनी इच्छा अनुसार अपनी छुट्टी का वेकेशन का एंजॉय करने के लिए वह तैयार हो सकें।
हम्म। हम्म। तारीखों का ऐलान दिसंबर में, हम्म। हम्म।
तो यह निश्चित रूप से एक बड़ी खुशखबरी है शिक्षकों के लिए।
बड़ी खुशखबरी है, गुड न्यूज दे दिया है S.Siddharth ने शिक्षकों को।
निश्चित, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए रवि जी, क्या आपको ऐसा नहीं लगता है कि अब हम ऐसे देख रहे हैं कि के के पाठक के भी अब आदेश पलटे जा रहे हैं धीरे धीरे, आहिस्ता आहिस्ता, S.Siddharth के के पाठक के तमाम आदेशों को पलटते जा रहे हैं?
देखिए, निश्चित रूप से जो उनको दिखाई पड़ता है, आपको जिससे काम लेना है तो वह उसको आप बेहतर नहीं, कंफर्ट जोन में नहीं रखिएगा तो आप हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाइएगा।
हम्म।
इस बात को कहीं ना कहीं S.Siddharth बारी बाखूबी समझ रहे और इसी लिहाज से देखिए, पहले तो शिक्षकों के लिए माने गर्मी छुट्टी के लिए वह एक बड़ी बात उन्होंने कह दी।
नहीं दे पाएंगे, बखूबी समझ रहे हैं। हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
दूसरी क्या है कि वो छात्रों के लिए भी, जो स्कूल में छात्र पढ़ते हैं, ठंड का मौसम है तो उसके लिए भी देखिए स्कूल के टाइमिंग आज से बदल गई है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, ये बड़ी जानकारी है, स्कूल की टाइमिंग बदलने जा रही है, बदल गई है।
हाँ, बदल गई है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आज से आपको साढ़े नौ बजे से चार बजे तक ही स्कूल में बच्चे पठन और पाठन का काम करेंगे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी।
यह एक बड़ी बात है और यह यही हम करें कि पूरी तरह से कवायद S.Siddharth ने की है, बच्चों के स्वास्थ्य को देखते हुए और ठंड के मौसम को देखते हुए यह नया रूटीन आज से शुरू हो गया है।
हम्म। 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 हम्म, यानी कि धीरे धीरे तब्दीलियां आ रही हैं, बच्चों का भी ख्याल रखा जा रहा है और शिक्षकों का भी ख्याल रख रहे हैं S.Siddharth.
बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए, आपको ये भी मालूम है रवि जी कि ऑनलाइन अटेंडेंस को लेकर भी खूब हंगामा हुआ था, लेकिन S.Siddharth ने इसको लेकर भी बहुत कुछ साफ-साफ बता दिया है। क्या कुछ बता रहे थे?
देखिए, थोड़ा सा कड़क रुख भी है। कड़क रुख इसलिए है कि वो आपको जब हम बार बार समरीन हम लोग इस पर बात करते हैं कि जब क्वालिटी एजुकेशन की बात होगी तो शिक्षकों को आपको हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा।
अच्छा जी। हम्म। रूल एंड रेगुलेशन भी फॉलो करना होगा,
हाँ बिल्कुल, तो आपको इन और आउट दोनों मार्क करना होगा, आना और जाना, स्कूल में एंट्री कर रहे हैं वो और कब आप निकल रहे हैं।
दोनों मार्क करना होगा। हम्म। ठीक है। हम्म।
भले इसमें थोड़ी बहुत हिचकिचाहट किचकिचाहट शिक्षकों के बीच में है, यह चल रही है कि इन तो ऐसे तो पहले जब मन किया चले आए, जब मन किया चले जाए, तो इससे बच्चों का भविष्य तो वैसा बेहतर नहीं हो पाएगा।
है, है, जी, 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 जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
जब आपको सरकार आपको हर तरह की सुविधा मुहैया करा रही है तो बच्चों के लिए भी आप ईमानदारी से आप आइए।
हम्म। यानी कि जब आपको राइट्स दिया जा रहा है तो कुछ ड्यूटीज भी आप पर लगाए जा रहे हैं, यानी कि लाजमी हो जाते हैं।
बिल्कुल ऑनलाइन आपको दो माने ये सब होगा, हाजिरी लगानी पड़ेगी।
बिल्कुल, हाजिरी आपको लगानी होगी, दो बार आपको हाजिरी लगानी ही होगी, ये भी स्पष्ट कर दिया है S.Siddharth ने।
बिल्कुल।
तो चलिए अब हम आखिरी खबर का रुख करते हैं और आखिरी खबर है बीपीएससी से जुड़ी हुई। क्या कुछ खबर है बीपीएससी में नॉर्मलाइजेशन का मुद्दा खूब गरमाया हुआ है रवि जी।
देखिए सत्तरवीं जो बीपीएससी है उसके लिए आपको परसेंटाइल और नॉर्मलाइजेशन ये जो है सो इसके लिए जो है सो लागू,
जी। हम्म। लागू करेगी जी।
हाँ लागू करेगी ये। और शिक्षकों के साथ भी यह माने जो होगा शिक्षक शिक्षक जो हैं उन, हाँ
हम्म। हम्म, हम्म। बीपीएससी इस बार नॉर्मलाइजेशन और परसेंटाइल जो है वो लागू करने जा रही है, जिसको लेकर के खूब हंगामा भी हो रहा है।
दोनों, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब
अभ्यर्थी क्यों इतना इसको लेकर के बवाल काट रहे हैं?
देखिए अभ्यर्थी इस बात को समझ नहीं रहे, लेकिन हालांकि बीपीएससी की ओर से इस बात को समझाया गया है, कहा गया है कि यह क्या है नॉर्मलाइजेशन।
जी। हम्म। क्या है नॉर्मलाइजेशन?
यही नॉर्मलाइजेशन किसी परीक्षा में प्रश्नावली माने क्वेश्चन क्वेश्चन जो कठिन होते हैं, माने जो कठिन होते हैं, इसके आधार पर अंक दिया जाता है।
हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल जी।
तो अंक दिया जाता है और अंकों के आधार पर ही प्रतिशत स्कोर स्कोर जो है सो निकाला जाता है।
हम्म, हम्म।
प्रश्नों का लेवल उसी के लेवल अलग अलग होता है और इसी को समाप्त करने के लिए नॉर्मलाइजेशन किया जा रहा है बीपीएससी की ओर से।
हम्म। बिल्कुल। हम्म, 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 हम्म।
तो यह एक कहीं ना कहीं राहत देने वाली बात है,
देखिए बीपीएससी बार-बार कह रहा है कि अगर हम इसको लागू कर देते हैं तो पेपर लीक जैसी जो समस्याएं वो नहीं होगी।
वो नहीं होगी। बिल्कुल एग्जैक्टली, हाँ, पेपर लीक जैसी समस्या है, इस बात को बीपीएससी ने भी कहा है कि अगर नॉर्मलाइजेशन हो जाता है तो उससे पेपर लीक को रोका जा सकता है।
जी। हम्म। हम्म, हम्म। रोका जा सकता है।
यह एक बड़ी बात है। तो देखिए बच्चों के भविष्य की बात है, तो यह निश्चित रूप से बीपीएससी जो है, बिहार लोक सेवा आयोग जो सत्तरवीं से यह जो इसको लागू करेगी, तो निश्चित रूप से यह बेहतर एक
जी, जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म।
हम्म।
बच्चों के भविष्य के लिए।
लेकिन आपने देखा कि छात्र नेता दिलीप ने भी वार्निंग दे दी है कि अगर आप ऐसा करते हैं तो फिर एक बार बड़ा आंदोलन होगा और हम सड़कों पर उतरेंगे।
देखिए, अब छात्र नेता तो हैं, छात्र नेता या शिक्षक संगठन जो भी हैं इसके लिए कहें वो अलग विषय है, लेकिन इतनी बात तो मानना पड़ेगा कि जब नॉर्मलाइजेशन होगा उससे पेपर लीक नहीं होगा, तो ये एक बड़ी बात है।
जी। जी। हम्म। हम्म। देखना भी होगा कि बीपीएससी आगे आगे क्या कुछ करती है इसको लेकर के, मांगे मानती है नहीं मानती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।
बिल्कुल बिल्कुल सही, निश्चित रूप से।
तो फिर ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए बिल्कुल ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।